गाइस सैमसंग ने अपना सैमसंग गलेक्सी M10S फाइनली लॉंच कर दिया जिसका प्राइज रखा गया है 9000 रुपे वहीं पर आज हम इस वीडियो का वीडियो में इसका करने वाले कंपेरिजन इन्फिनिक सोट 8 के साथ क्योंकि इसका भी प्राइज लगबग 7000 रुपे है दोनों में 2000 का डिफरेंस है चाल लेते कौन-कौन से सिमिलरिटीज, कौन-कौन से डिफरेंस आपको दोनी फोन्स में देखने को मिल जाते हैं सबसे पहले अगर हम बात कर लें दोनी फोन्स की डिस्पले की तो यहां पर हम M10S में 6.4 इंचीस और वहीं पर Infinix 8 में 6.52 इंचीस की डिस्पले देखने को मिल जाती है दोनी फोन्स में हमें HD प्लस डिस्पले देखने को मिलती है बट यहां पर हमें M10S में सूपर M.O.L. डिस्पले देखने को मिलती है वहीं पर Infinix 8 में हमें IPS LCD देखने को मिल जाती है वहीं पर Infinix 8 के जो एक्सपेक्ट रेशो है वो भी थोड़े से जादा है comparison to M10S से आगे बात कर लेते हैं दोनी फोन्स की performance की तो हमें M10S में Exynos 7884B के chipset साथ में Mali G71 MP2 के graphics और साथ में Pi की sport देखने को मिल जाती है Infinix 8 में हमें MediaTek Helio A22 जो की 12 nanometer पर बेस है उसके साथ हमें Power VR GE8320 के graphics साथ में हमें 9.0 Pi की sport देखने को मिल जाती है बात कर लेते हैं दोनी फोन्स के memory की तो यहाँ पर M10S में हमें internal memory मिल जाती है और इसके साथ साथ हमें बढ़ाने की capacity 1TB तक मिल सकती है अब देख सकते हैं इसके नीचे का camera मिलता है फ्रंट में हमें 8 Megapixel का वाटर डॉप नोच कैमरा देखने को मिल जाता है इंफनिक सोटेट में हमें 13 प्लस टू प्लस लो लाइट सेंसर देखने को मिल जाते साथ में हमें फ्रंट में 8 Megapixel का एक वी शेप वाटर डॉब नोच कैमरा देखने को मिल जाता है तो आगे बात कर लेते दोनी फोन्स की बैटरी की तो हमें M10s में 4000 एमेज की बैटरी मिलती है 15 बाड के फास्ट चार्जिंग के साथ वहीं पर इंफनिक सोटेट में हमें 5000 एमेज की बैटरी मिलती है साथ में 10 वाट का एक नोर्मल चार्जर मिल जाता है तो अगर आपको का इस वीडियो अच्छी लगते तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और इस वीडियो को लाइक कर दीजे थैंक्यों गाइस पूचिंग